जय हिंद। tcs company के क्वार्टर फोर के नतीजे आ चुके हैं और ये नतीजे बिल्कुल अनुमान के मुताबिक आए हैं, या यूँ कहें कि कई मामलों में तो अनुमान से अधिक ही आए हैं, यानी कि रिजल्ट काफ़ी शानदार आया है। और इस क्वार्टर फोर के रिजल्ट में कंपनी ने dividend देने की भी बात कही है, तो यह भी आपके लिए एक प्रकार से खुशखबरी ही है। dividend इस बार काफ़ी ज़्यादा मिलने जा रहा है, तो अगर आप dividend लवर हैं तो बिल्कुल आप इस कंपनी के dividend मिलने तक अपना इसमें इन्वेस्टमेंट बनाए रखिए। और आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, tcs company आपको पता है कि टाटा ग्रुप की यह कंपनी है और यह एक आईटी कंपनी, मतलब आईटी सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। और दुनिया में जब हम दिग्गज आईटी कंपनियों का नाम लेते हैं तो उसमें हमारा tcs का भी नाम आता है। 2007 में tcs company को एशिया का सबसे बड़ा और सबसे मतलब एक नंबर का कंपनी आका गया था आईटी सेक्टर में। इसके अलावा अगर मार्केट कैप की बात करें तो इस कंपनी का जो वैल्यूएशन है तेरह लाख अड़तालीस हज़ार करोड़ की यह कंपनी है, काफ़ी बड़ी कंपनी है। अब समझिए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुआ था कल, यानी कि ग्यारह फरवरी को, और इसी मीटिंग में कंपनी ने फाइनल dividend देने की बात कही तथा क्वार्टर फोर के रिजल्ट जारी किए हैं। तो सबसे पहले हम लोग dividend के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, dividend दो प्रकार का होता है, एक होता है फाइनल dividend, दूसरा होता है इंटरिम dividend. फाइनल dividend उसे कहते हैं जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट में, यानी कि जो जो एनुअल जनरल मीटिंग होता है उस मीटिंग में कंपनी अगर dividend जारी करती है तो उसको फाइनल dividend कहते हैं। और किसी भी दो एनुअल जनरल मीटिंग के बीच में अगर कंपनियां dividend देने की बात करती हैं तो उसे इंटरिम dividend कहते हैं। समझ गए? अब समझिए, अभी जो कंपनी dividend देने की बात कही है यह फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस बाईस का दूसरा dividend है। इसके पहले भी कंपनी ने दिसंबर तिमाही में सात रुपये के आसपास dividend देने की बात कही थी, लेकिन इस बार कंपनी dividend बढ़ा के दे रही है बाईस रुपया, यानी कि एक शेयर पर आपको बाईस रुपये dividend के तौर पर मिलेंगे। हालांकि इसके लिए अभी तक कोई रिकॉर्ड डेट जारी नहीं किया गया है। उम्मीद है कि अगले सप्ताह में कंपनी रिकॉर्ड डेट बता देगी। लेकिन अगर आप इस कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तब तक dividend लेने तक अपने शेयर्स को नहीं बेचिएगा। और अगर कोई नया व्यक्ति है जो इस dividend को पाना चाहता है तो उसे जितनी जल्दी हो सके इस कंपनी के शेयर्स को बाई कर लेना चाहिए। अब समझते हैं फेस वैल्यू इस कंपनी का एक रुपया, तो जब आप एक रुपये के फेस वैल्यू पर बाईस रुपये का dividend कैलकुलेट करेंगे तो वह आएगा बाईस सौ परसेंट। देखिए, dividend जो परसेंटेज कैलकुलेट किया जाता है तो हमेशा फेस वैल्यू पर ही कैलकुलेट किया जाता है, ना कि शेयर प्राइस पर। अगर कंपनी के शेयर प्राइस पर dividend कैलकुलेट कीजिएगा तब बहुत अधिक हो जाएगा, इसलिए कंपनी हमेशा फेस वैल्यू जो होता है उसी पर dividend देती है। अब आते हैं क्वार्टर फोर के रिजल्ट पर। देखिए, कंपनी के जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए हैं उसके लिए मैंने एक चार्ट बनाया हुआ है ताकि बातें आपको आसानी से समझ में आएंगी। क्वार्टर फोर के रिजल्ट के लिए यह कॉलम है, क्वार्टर थ्री यानी कि पिछले क्वार्टर के जो नंबर आए थे उसके लिए ये कॉलम बनाया है, और पिछले साल के जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए थे उसके लिए मैंने यह कॉलम बनाया है, एकदम स्पष्ट है। अब समझिए, क्वार्टर फोर के रिजल्ट में कंपनी का रेवेन्यू बढ़कर हो गया इक्यावन हज़ार पाँच सौ बहत्तर करोड़ रुपये, सारे फिगर्स करोड़ में है। क्वार्टर थ्री में इसको सिर्फ पाँच हज़ार नब्बे करोड़ का ही रेवेन्यू प्राप्त हुआ था, जो क्वार्टर फोर में बढ़कर इक्यावन हज़ार पाँच सौ बहत्तर करोड़ का हो गया। अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखें तो चौवालीस हज़ार छः सौ छत्तीस करोड़ का ही रेवेन्यू प्राप्त हुआ था, यानी कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। अगर खर्चे की बात करें तो देखिए, क्वार्टर फोर में अड़तीस हज़ार दो सौ आठ करोड़ रुपए कंपनी ने अपने बिजनेस पर और अलग अलग कार्यों पर खर्च किए हैं।
जबकि क्वार्टर थ्री में सिर्फ छत्तीस हज़ार आठ सौ बानवे और पिछले साल के क्वार्टर फोर के रिजल्ट में बात करें तो बत्तीस हज़ार एक सौ नौ करोड़ रुपए कंपनी ने खर्च किए थे। तो आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है, कंपनी का खर्चा भी उसी अनुपात में बढ़ते जा रहा है। हालांकि अच्छी बात यह है कि कंपनी खर्चे को है अपने रेवेन्यू से अधिक नहीं कर रही है, वरना जो कंपनी अपने खर्चे को रेवेन्यू से अधिक करती है तो उसका जो प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट नहीं होता, लॉस हो जाता है। हालांकि यहाँ वैसा बात नहीं है, इसलिए कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट भी हुआ है। देखिए इसको कहते हैं पीएटी, यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास जो शुद्ध मुनाफा बचता है उसको पीएटी कहते हैं। तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट में कितना हुआ है, नौ हज़ार नौ सौ उनसठ करोड़ रुपये का शुद्ध मुनाफा हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में देखेंगे यानी कि दिसंबर तिमाही के, तो उसमें सिर्फ नौ हज़ार आठ सौ छः करोड़ का ही इसको प्रॉफिट हुआ था। और अगर साल भर पहले देखें तो नौ हज़ार दो सौ बानवे करोड़ का ही कंपनी को प्रॉफिट था, यानी कि प्रॉफिट भी सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी ज़बरदस्त बढ़ा है। अब वो बात करें अर्निंग पर शेयर की, जिसको शॉर्टकट में ईपीएस कहते हैं। देखिए ये ईपीएस एक शेयर पर एक साल में कितना रुपया बढ़ा इसको बतलाता है। तो देखिए क्वार्टर फोर में बढ़कर हो गया छब्बीस रुपये पचासी पैसा, जो कि क्वार्टर थ्री में था छब्बीस रुपये इकतालीस पैसा। क्वार्टरली बेसिस पर देखेंगे तो कुछ ज़्यादा का फर्क नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ तो बढ़ा है। और अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखें तो चौबीस रुपये संतानवे पैसा था, जो कि इस यहाँ से देखेंगे तो काफ़ी अच्छा इसका अर्निंग पर शेयर बढ़ा है। अब देखिए इसका जो रेवेन्यू सबसे अधिक प्राप्त हुआ है वो बैंकिंग, फाइनेंस और इंश्योरेंस के सेक्टर से लगभग उन्नीस हज़ार पाँच सौ बत्तीस करोड़ का जो रेवेन्यू है सिर्फ इन तीन सेक्टर से आया है। बाकी अलग अलग क्षेत्रों से इस कंपनी के इतना रेवेन्यू बढ़कर हुआ है। तो ओवरऑल मैंने जितनी बातें बताई उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में जरूर पूछें, मैं सबके comment का रिप्लाई देता हूँ। बाकी पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।